So today आज हम लोग डिस्कशन करते हैं At प्रीपोजिशन का, इसके डिफरेंट यूजेस का, by using large number of sentences in different situations। तो चलिए आज हम बात करते हैं पहले इसमें जो आपका टू वर्ड्स के सेंस में यूज करते हैं हम At का प्रयोग, जैसे कि किसी व्यक्ति की ओर, किसी एनिमल की ओर या किसी की ओर, किसी वस्तु की ओर या पर के सेंस में। फर्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। She pointed at the empty bag. उसने खाली बैग की ओर इशारा किया। तो क्या है कि हम बहुत सारे सेंटेंसेस से हमारी प्रैक्टिस होती है कि हम कैसे किसी पर्टिकुलर पोजीशन का डिफरेंट सेंटेंसेस में यूज कर पाएंगे। तो इस तरह से बहुत सारे एग्जाम्पल से हमारे लिए हेल्पफुल होते हैं। A few people became violent and threw petrol bombs at the police. कुछ लोगों ने क्या किया, वायलेंट हो गए और हिंसक हो गए और उन्होंने Police पर बॉम्ब फेंके। Her grandfather is in habit to shout at children. हाँ, वो बच्चों पर, उसके जो ग्रैंडफादर हैं वो बच्चों, उनकी हैबिट है वह बच्चों की ओर चिल्लाने की या बच्चों पर चिल्लाने की। He rushed at the enemy, वो दुश्मनों की ओर दौड़ा, मतलब उसने अटैक किया। Look at the green board, green board की ओर देखिए। हम इसमें look at the black board, look at the bird, look at the white board, look at me, इस तरह के सेंटेंसेस में इसका यूज करते हैं। He looked at Saurabh, देखिए है ना, उसने सौरभ की ओर देखा, एंड लाफ्ट, और हंसा। इस तरह के सेंटेंसेस हमारी स्पीकिंग इंग्लिश के लिए और कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही यूजफुल हैं। He pointed a gun at her, उसने, अगर हिंदी में कहें, उसने जो गन है वो उस पर तान दी है, उसकी ओर कर दी। Someone threw paint at the health minister, कुछ लोगों ने हेल्थ मिनिस्टर पर पेंट फेंका। She smiled at me, वो मुझ पर मुस्कुराई, या मेरी ओर देख के मुस्कुराई लाइक सेंस में। He fired 5 shots at the target. इस तरह के बहुत सारे सेंटेंसेस जो यूज़फुल हैं। अगला हम देखते हैं इसका यूज़ एज के सेंस में, कैसे हम उस पर्टिकुलर सिचुएशन में जब हम कहना चाहते हैं कि जब वो इतने साल का था तो उसने ऐसा किया। Like that Sachin became famous at 20 means Sachin became famous when he was 20 years old. तो Sachin became famous at 20। तो इस तरह से हम एज के सेंस में यूज़ करते हैं इसको। नेक्स्ट देखते हैं, she got married at 25। She got married when she was 25 years old. तो उसकी शादी हो गई थी जब वो 25 साल की थी, तो 25 साल की एज में उसकी शादी हो गई थी। He left school at the age of 16 भी कर सकते हैं, मतलब he left the school when he was 16, उसने स्कूल छोड़ दिया जब वो 16 साल का था। He was married at your age, मतलब उसकी शादी हो गई थी जब वो तुम्हारी उम्र का था। इस तरह के सेंस में एट का यूज़ किया गया है। इसका नेक्स्ट यूज़ देखते हैं, जो कि देखिए क्लॉक टाइम में आता है, जैसे कि he left for Agra at 2 o'clock, वो आगरा 2 बजे वो आगरा चला गया था। तो इस तरह से 3 o'clock, 5 o'clock जो भी सेंस है आपका आ जाता है। कुछ पर्टिकुलर टाइम में आ जाता है, जैसे are you free at lunch time, मतलब जब आप लंच करते हो या जो लंच का समय एक होता है नॉर्मली, उस समय क्या आप फ्री हो, जिस समय आपका लंच का समय होता है। तो पर्टिकुलर टाइम और exact time. I was busy at the moment you phone me, है ना। तो वो एक टाइम था जब आपने मुझे फ़ोन किया था, वो at the same time at that moment मैं बिजी था। I saw her at Christmas, ये पर्टिकुलर टाइम हो गया आपका। मैंने उसे क्रिसमस के दौरान देखा था, क्रिसमस फेस्टिवल पे देखा था। I saw her at Diwali use कर सकते हैं हम, होली यूज़ कर सकते हैं इस तरह से। Check the oil at regular intervals and have the car service regularly. यहाँ पे क्या है कि फ्रीक्वेंसी आ गई कि मतलब जो एक कंटिन्यूसली मतलब रुक रुक करके आप बीच बीच में आप ऑयल लेवल को चेक करते रहें और जो सर्विस है वो आप रेगुलरली करते रहें। जैसे बारिश हो रही है एट रेगुलर इंटरवल्स, तो इस तरह के सेंस में हम इसका यूज करते हैं। इसका नेक्स्ट यूज देखते हैं, वो है रिएक्शन। एट रिएक्शन क्या है? Suman is delighted at your success, मतलब सुमन खुश है किस वजह से? आपकी सक्सेस पर, आपके सक्सेस होने पर। ये तो ये उसका रिएक्शन है आपके सक्सेस पर। अब यहाँ पे वो अनहैप्पी भी हो सकती है, Suman is unhappy at your success, तो ये यूज हो सकता है।
They were amused at my funny stories. उनका रिएक्शन क्या है? वो खुश थे, वो खुश हो गए थे मेरी फनी स्टोरीज पर। Amused, happy. I was alarmed at the news, मतलब न्यूज़ सुन करके मैं थोड़ा शॉक हो गया या हमने अजीब सा फील किया, थोड़ा डर सा गया। तो ये आपका एक ये मेरा रिएक्शन हुआ न्यूज़ को सुनने के बाद, जानने के बाद। He laughed at my joke, तो उसका मेरे जोक पर रिएक्शन क्या था? He laughed, right. I was quite excited at the prospect. Prospect क्या है कि एक कोई पॉसिबिलिटी बनती है कि भाई हाँ ऐसा हो सकता है इसके होने से, तो उस प्रॉस्पेक्ट की वजह से का जो रिएक्शन था वो ये था कि I was quite excited, <clears throat> मैं काफ़ी एक्साइटेड था उसको लेकर के, काफ़ी पॉजिटिव था। He cringed at the sight of my father dancing, मतलब एक तरह का एक्सप्रेशन देना, थोड़ा एम्बेरस जैसा फील करना, वो क्रिंज कहते हैं। तो मेरे फादर के उसका जो रिएक्शन था मेरे डांसिंग पर, उसका अजीब सा चेहरा बना लेना, इस तरह का सेंस में। नेक्स्ट यूज़ देखते हैं इसका, वो है आपका प्राइस, रेट, स्पीड या मेजरमेंट के सेंस में। जैसे कि इतने घंटे में इतने किलोमीटर गाड़ी चलती है, या वो गई, या इतने किलोग्राम में मतलब इतने रुपए में इतने किलोग्राम मिलते हैं, या इतने रुपए में इतने डज़न मिलते हैं, या गाड़ी जो है इतने किलोमीटर की स्पीड से चल रही थी, इस तरह के सेंस में हम एट का यूज़ करते हैं। देखते हैं the bus is running at 40 kilometre per hour. जो बस है वो 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही थी, right. Apples sell at 90 rupees a kilogram. जो एप्पल्स बिकते हैं, यहाँ पे ये सेंस आया, वो नॉर्मली इसमें दिया गया है कि वो 90 रुपीज़ अ किलो, 90 रुपये किलो की दर से बिकते हैं। I was driving at 70 kilometre per hour. मैं ड्राइविंग कर रहा था, कार या कोई गाड़ी चला रहा था 70 की स्पीड से, 70 किलोमीटर पर घंटे, प्रति घंटे यानी पर आवर की स्पीड से चला रहा था। तो हमने देखा इस तरह से हम अब इसका अगला यूज़ देखते हैं। अगला यूज़ क्या है, वो एग्जैक्ट पोजीशन पे है और क्या है, या पर्टिकुलर प्लेस पे है। तो एग्जाम्पल्स से हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। She will meet you at the entrance. तो ये क्या है, आपका एक पोजीशन है कि जहाँ से एंट्री होती है, डोर या कुछ इस तरह का, वहाँ के लिए यूज़ किया गया है कि she will meet you, वो आपसे एंट्रेंस पे मिलेगी। She is sitting at the table. अब at the table का सेंस है कि वो टेबल पर नहीं बैठा हुआ है, वो चेयर पर है और टेबल से सटा हुआ, मतलब एक सेंस में, तो वहाँ पे हम एट का प्रयोग करते हैं। अगर हम चेयर पे एग्जैक्टली वो लोग बैठते हैं तो वहाँ पे अगर वो हैंडल वाली चेयर है तो इन आएगा, अगर विदाउट हैंडल है तो ऑन आता है। टेबल के सेंस में वो टेबल की साइड में बैठा हुआ है, मतलब ये आपकी टेबल है सपोज करिए, तो वो यहाँ पे किसी चीज़ पर पर्सन इस तरह से बैठा हुआ है, इसको ऐसे समझ सकते हैं। ये पर्सन है सपोज करिए, और ये आपकी टेबल है, right. Gaurav was standing at the top of the stairs. Gaurav was standing at the, उस सीढ़ियों के सबसे टॉप पर बैठा हुआ था। The cat came and lay down at my feet. Cat आई, बिल्ली आई और वो मेरे पैरों के पास, वेरी क्लोज के पास लेट गई। They are standing at the door. अभी क्या है, एक एग्जैक्ट पोजीशन है, ना बाहर है ना अंदर है, तो वो दरवाजे पर, वो दरवाजे पर खड़े थे, सॉरी खड़े हैं। He called Yamuna but she was at lunch. उन्होंने यमुना को बुलाया लेकिन वो लंच पर थी, मतलब कहीं बाहर दूर या कहीं कुछ इस तरह का आपका eating away, right. The two vans collided at the cross road. वहाँ चौराहे पर जहाँ पर रोड क्रॉस होते हैं, कोई पर्टिकुलर प्लेस है, पोजीशन है वहाँ पे। तो इस तरीके से ये जो बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, इनके थ्रू हम और बहुत सारे यूज़ समझते हैं और कि किस तरह से हम इसे बहुत सारे और सेंटेंसेस में यूज करें। चलिए अब हम इसका नेक्स्ट यूज़ देखते हैं। हम एट का यूज़ वहाँ करते हैं जहाँ when something happens. चलिए देखते हैं। She will report at the end of the week. क्या है कि वो एक सप्ताह के आखिरी पर रिपोर्ट करेगी। He woke at dawn, right. आपका अर्ली मॉर्निंग होता है, जैसे मॉर्निंग में तो हम इन का यूज करते हैं, मॉर्निंग में, इवनिंग में, आफ्टरनून में। He did not know this at the time of writing. क्या है कि उसे ये पता नहीं था जब वो लिख रहा था या जब उसने ऐसा लिखा था, जब something was happening like that.
At night you can see the stars, तो ये पर्टिकुलर आपका एक समथिंग हैपेंस है, नाइट है, आप रात में आप जो है तारे देख सकते हैं। What are doing at the weekend, सप्ताहांत में आप क्या कर रहे हैं। नेक्स्ट यूज देखते हैं इसका।